A very good afternoon and welcome back to StudyIQ Judiciary. My name is Praveen Kumar और हमने ये सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम डेली एक Case Law डिस्कस करेंगे। So we are starting with the Indian Contract Act. तो हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के केसेस हर रोज एक डिस्कस करेंगे। And the first case is that is for today is Carlill versus Carbolic small smoke ball company, right. इसमें क्या है, इसमें मैं आपको पहले लॉ पॉइंट बताऊंगा, फिर आपको फैक्ट्स बताऊंगा, देन आपको पहले अपना दिमाग लगाना है कि इसमें क्या आंसर होना चाहिए, एंड देन मैं आपको डिसीजन बताऊंगा, राइट। सो हम लॉ पॉइंट अगर देखें, जो लॉ पॉइंट इसमें फर्स्ट डिस्कस हुआ था that was that was regarding continuing offers. देखिए हर हर आ, हर ऑफर की एक समय सीमा होती है, एक एक्सपायरी डेट होती है। तो सपोज करो अगर मैं कहूँ कि आ, कल जो है मेरे घर में फंक्शन है और मेरे को एक एक हवन का सामान चाहिए, हवन की सामग्री चाहिए, राइट। जो भी मुझे देगा मैं बदले में हज़ार रुपये दे दूंगा। तो ये जो ऑफर है ये कल तक ही वैलिड है। रीज़न बीइंग क्योंकि मेरे घर में जो हवन जो भी फंक्शन है वो कल है, राइट। तो इसकी एक समय सीमा है। लेकिन कोर्ट ने इस केस में कहा कि कुछ ऑफर्स होते हैं वो कॉन्टिन्यूइंग ऑफर्स होते हैं। कॉन्टिन्यूइंग ऑफर्स वो ऑफर होते हैं जो रिवोक नहीं किए गए हैं। रिवोक नहीं किए गए हैं का क्या मतलब है कि वो अभी स्टैंडिंग है, वो अभी स्टैंडिंग है, मतलब कि ऑफर जो है वो हमेशा चलता रह रहा है, अपने आप चलता जा रहा है, वो खत्म नहीं हुआ है। उसकी कोई समय सीमा, ऑफर के अंदर ही कोई समय सीमा प्रिस्क्राइब नहीं थी और उसकी लैंग्वेज से ये पता चल रहा था कि उसकी कोई समय सीमा है ही नहीं। तो जैसे जैसे वो ऑफर दे रखा है तो कोई भी अगर उसको एक्सेप्ट कर सकता है किसी भी टाइम पे, उसकी कोई समय सीमा नहीं है, राइट। जो दूसरा लॉ पॉइंट डिस्कस हुआ था that is that is with regard to general offers. So general offers जो है उसके कुछ पॉइंट्स हैं, मैं आपको बताऊंगा। पॉइंट नंबर वन, समझिए जनरल ऑफर क्या होता है। जनरल ऑफर से पहले आप समझिए स्पेसिफिक ऑफर क्या होता है। स्पेसिफिक ऑफर होता है जो हम किसी एक इंसान को ऑफर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं एलजी के शोरूम में गया और मैंने कहा उसको, एलजी के शोरूम वाले को, कि मुझे टीवी चाहिए आपका। तो ये जो ऑफर है it is a specific offer made only to the LG shopkeeper. मैंने कोई सैमसंग वाले को कोई ऑफर नहीं दिया है, वो मेरे को टीवी नहीं बेच सकता है, राइट। सो ये ऑफर सिर्फ एलजी वाले के लिए है, तो इसको हम कहते हैं स्पेसिफिक ऑफर। लेकिन जो जनरल ऑफर होते हैं that is that is made to world at large. ये किसी को, किसी भी स्पेसिफिक इंसान को नहीं होते। These are not made to any specific person. ये पूरी दुनिया में सबको जो है ऑफर कर दिया जाता है कि कोई भी इस ऑफर को आकर के एक्सेप्ट कर लेगा। देखिए ऑफर पे फोकस क्यों, ऑफर पे फोकस क्यों, ये हल्का सा मैं बैकग्राउंड बता दूं आपको, क्योंकि ऑफर जो है, अगर आपने ऑफर कर दिया और अगर उसको सामने वाले ने एक्सेप्ट कर लिया, अगर सामने वाले ने उस ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया तो it will conclude in a binding contract. तो आपका ही ऑफर आपके ऊपर ही बाइंडिंग हो जाएगा। ऑफर पे डिस्कशन बेसिकली सिर्फ इसीलिए हो रही है कि सपोज करो अगर मैंने एलजी वाला टीवी वाले को ऑफर किया कि भैया एक लाख में मेरे को ये टीवी बेच दो, तो ये एक ऑफर कर दिया। अगर उसने एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है सर मैं आपको ये टीवी लीजिए, मेरे को एक लाख रुपए दीजिए, तो जैसे ही उसने मेरे को एक्सेप्ट कर लिया है, अब वो कॉन्ट्रैक्ट मेरे ऊपर बाइंडिंग हो गया है, अब मैं ऑफर से मुकर नहीं सकता, मुझे टीवी खरीदना ही पड़ेगा, राइट। सो इसीलिए जो है ये पूरी डिस्कशन ऑफर्स पे चल रही है। तो जनरल ऑफर बेसिकली पूरी दुनिया में सबको कर दिया जाता है। अब देखिए जनरल ऑफर्स की कुछ खास बातें और भी होती हैं जो कि मैं आपको बता दूं कि ये जो है ऑफर किया सारी दुनिया को जाता है, जनरल ऑफर जो है वो पूरी दुनिया को किया जाता है, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड होगा, सो ऑफर जो है वो तो सारी दुनिया को करा है, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड होगा वो सिर्फ एक ही with respect to a specific known person ही होगा। तो सपोज करो मैंने ऑफर कर दिया कि जो भी मेरे को जो है आ, हवन का सामान ला देगा आ, मैं उससे खरीद लूंगा हजार रुपए में, राइट। तो अब ये देखिए ये ऑफर तो पूरी दुनिया को मैंने किया है, बट ये जो ऑफर है ये कॉन्ट्रैक्ट में कंक्लूड सिर्फ एक उसी इंसान के साथ होगा जो सच में मेरे को हवन का सामान ला के देगा। सो कॉन्ट्रैक्ट जब कंक्लूड होगा तो जो वो इंसान होगा ना, वो स्पेसिफिक एक इंसान होना चाहिए। ऑफर आप सबको कर सकते हो, पर कॉन्ट्रैक्ट है ना, कॉन्ट्रैक्ट आप वर्ल्ड एट लार्ज के साथ नहीं कर सकते, वो एक स्पेसिफिक पर्सन के साथ ही होगा। And that person should be specific and known, वो पता होना चाहिए कि हाँ इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, राइट। तो ये जनरल ऑफर की दो बातें थी। इसके अलावा जो लो पॉइंट है इसमें डिस्कस हुआ, that was with regard to acceptance. वो हुआ एक्सेप्टेंस के रिगार्ड। एक्सेप्टेंस में देखिए इसमें दो तीन बातें बताई इस Case Law में। पहला तो उसने कहा कि जो एक्सेप्टेंस है उसकी जो कम्युनिकेशन है that can be waived off.
तो देखिए, जैसे मान लो मैंने ऑफर किया कि मेरे को एलजी का टीवी आप बेच दीजिए, तो सामने वाले ने अगर उसको एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ वो रेडी है मुझे बेचने के लिए, तो उसको अपनी एक्सेप्टेंस मुझे कम्युनिकेट करनी पड़ेगी, उसे मुझे अपने एक्सेप्टेंस को बताना पड़ेगा। तो उसने मुझे जो है बता दिया कि ठीक है सर आप ये खरीद लीजिए, लाइए एक लाख, एक लाख रुपए दीजिए और ये टीवी ले जाइए, राइट। सो ये एक्सेप्टेंस है कम्युनिकेट करना। लेकिन कम्युनिकेशन जो है उसको वेव ऑफ भी कर सकते हैं, और जो ये वेवर है, ये वेवर है, ये डीम्ड वेवर भी हो सकता है। डीम्ड वेवर कैसे हो सकता है? By the terms of the offer. कई बार, कई बार ऑफर में ही हम कह देते हैं कि भैया आपको मेरे को एक्सेप्टेंस बोल के बताने की जरूरत नहीं है, एक्सेप्टेंस जो है वो बोल के बताने की जरूरत नहीं है, आप सीधा सीधा आपका जो कंडक्ट है या फिर आपका जो परफॉर्मेंस है वो जो है एक्सेप्टेंस ही मान ली जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम हमारे ही एग्जाम्पल पर वापस आए, सपोज करो मैंने कहा कि जो भी मुझे हवन की सामग्री ला के देगा उसे मैं एक हज़ार रुपये में सामग्री खरीदूं, तो जो भी सामग्री को खरीदने जा रहा है मेरे लिए उसे मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि उसने मेरा कॉन्ट्रैक्ट जो है, ऑफर जो है वो एक्सेप्ट कर लिया। वो हवन की सामग्री ले आए मेरे लिए, और जैसे ही वो लेके आएगा तो ये जो उसने परफॉर्म कर दिया है, देखिए उसने अपना पार्ट परफॉर्म कर दिया है कि उसने आ, मैंने हवन की सामग्री मंगाई थी, उसने ला दी है मेरे को, तो जैसे ही वो मेरे को लेके आएगा तो वो वो मैंने उसको हजार रुपए देने पड़ेंगे। मैं ये नहीं कह सकता कि आपने एक्सेप्टेंस तो मुझे बताई नहीं थी कि आप लेके आ रहे हो, तो उसने वो लेने जा रहा है, उसने मुझे बताने की जरूरत नहीं है। वो जो ले आया है, वो जो ले आया है उसी को, उस परफॉर्मेंस को ही एक्सेप्टेंस मान लिया जाएगा, और अब मुझे उससे हवन की सामग्री को खरीदना ही पड़ेगा, अब मुझे उसकी हवन की सामग्री को खरीदना ही पड़ेगा। इसी चीज को अगर मैं दूसरी लैंग्वेज में लिखूं, जो कि इस Case Law में भी जो टर्म यूज करी गई है मैं आपको बताऊं, तो इन्होंने कहा है कि जो एक्सेप्टेंस है that need not precede communication performance. तो सपोज करिए uh, दो अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं। पहले क्या होता है, पहले हम ऑफर करते हैं, सामने वाला एक्सेप्ट करता है, एक्सेप्ट के बाद जो है कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कंक्लूड। जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड हुआ उसके बाद वो पर पार्टी जो है अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को परफॉर्म करती है, राइट। तो जनरल सीक्वेंस ये है कि पहले ऑफर, फिर एक्सेप्टेंस, फिर परफॉर्मेंस। लेकिन इस केस में कहा कि एक्सेप्टेंस जो है परफॉर्मेंस से पहले ही हो जरूरी नहीं है, दोनों एक साथ भी हो सकती हैं। परफॉर्मेंस को ही हम एक्सेप्टेंस भी मान सकते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल इसी केस में वो मैंने हवन की सामग्री मंगाई, वो जो है बंदा लेने गया, वो मेरे को एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट करके गया ही नहीं, लेकिन वो जो लेने जा रहा है, जो उसके पार्ट पे परफॉर्मेंस है, वही एक्सेप्टेंस मान ली जाएगी। तो जैसे ही वो लेके आएगा तो that is performance and acceptance both.
राइट। सो ये जो है लो पॉइंट थे। अब मैं आपको बताता हूं इस केस के, इस केस के फैक्ट्स, और फिर आप जो है मुझे बताइएगा कि इसमें क्या डिसीजन होना चाहिए। इसमें बेसिकली क्या हुआ, एक कंपनी थी smoke ball company, carbolic, carbolic smoke ball company, right. इस कंपनी ने एक दवाई बनाई जिसका नाम था carbolic small ball, carbolic smoke ball. और इसने कहा कि जो हमारी जो दवाई है, ये, ये जो दवाई है ये इन्फ्लुएंजा की दवाई है, ये इन्फ्लू जो फ्लू होते हैं बेसिकली, सो फ्लू, फ्लू की, फ्लू की दवाई है। जैसे कोविड जितना खतरनाक है इतना ही खतरनाक उस टाइम पे एक फ्लू चल रहा था। सो उन्होंने कहा कि हमारी जो ये दवाई है ये बेसिकली फ्लू की दवाई है, और उन्होंने जो है अखबार में एक एडवर्टाइजमेंट निकाली और उस एडवर्टाइजमेंट में उन्होंने दो तीन बातें लिखी जो आपके लिए जानना जरूरी है, मैं सिर्फ वो बता रहा हूँ। उन्होंने कहा पहली बात तो ये कि जो हमारी जो ये स्मोक बॉल है, ये carbolic smoke ball है, ये जो है फुल प्रूफ इलाज है फ्लू का। दूसरा उन्होंने लिखा कि जो भी हमारा, हम जिस तरह से बता रहे हैं, अगर आप कंटिन्यूअसली उन स्मोक बॉल्स को कंज्यूम करते रहोगे तो आपको फ्लू नहीं होगा, और अगर फ्लू हो गया है तो आपको हम हंड्रेड पाउंड्स अवार्ड करेंगे। अगर हमारी दवाई खाने के बाद भी आपको फ्लू हो गया तो हम आपको सौ पाउंड्स का अवार्ड करेंगे, राइट। और हमने जो है ये सौ पाउंड, आप ये मत समझिए कि हमने वैसे ही लिख दिया है, हमने जो है ये सौ पाउंड बेसिकली हजार पाउंड्स हमने बैंक में डिपॉजिट भी करा दिए। तो आपको अगर हमारी दवाई खाने के बाद भी फ्लू हो जाता है तो आप, हमने हजार, हजार पाउंड जो है बैंक में डिपॉजिट करा रखे हैं, उसमें से सौ पाउंड आप ले जाना हमसे आकर, राइट। सो ये एक एडवर्टाइजमेंट उन्होंने न्यूज़पेपर में निकाली। अब एक लड़की थी Carlill, सो Carlill ने क्या किया बेसिकली, Carlill ने वो दवाई बिल्कुल ऐसे जैसे उन्होंने प्रिस्क्राइब करी थी वैसे खाई, उसके बावजूद भी उसको फ्लू हो गया। फ्लू हो गया तो उसने जो है सूट फाइल किया against Carbolic Smoke Ball company के भैया अब आपने वादा किया था मुझे हंड्रेड पाउंड्स आप दीजिए। Carlill versus Carbolic Smoke Ball company में जो कंपनी थी उसने डिफेंस लिया, उसने डिफेंस में कहा कि सर, कि सर पहला पॉइंट तो ये है कि ये कोई ऑफर नहीं था, ये जो है, ये जो है एक पफ था, ये तो बस मजाक था, right. It was not a offer, it was a puff, ये सिर्फ एक पफ था। दूसरी बात, इन्होंने एक्सेप्टेंस हमारे को कम्युनिकेट ही नहीं करी कि ये जो है एक्सेप्ट कर रहे हैं।
कोई एक्सेप्टेंस उन्होंने कम्युनिकेट ही नहीं करी है। सो, अब आप बताइए। और तीसरी बात ये कि उन्होंने तीसरा डिफेंस ये लिया कि जो कंसीडरेशन है वो कंसीडरेशन तो कुछ है ही नहीं कि मैं इनको क्यों दूं, मेरे को तो बदले में कुछ मिल ही नहीं रहा इस कॉन्ट्रैक्ट में। तो अब आपका ये बताना है कि इसमें क्या डिसीजन आएगा। लो पॉइंट को फैक्ट्स पे अप्लाई करना है। चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कोर्ट ने क्या डिसाइड किया। कोर्ट ने कहा कि ये जो है पफ नहीं था, ये एक वैलिड ऑफर था। कोर्ट ने कहा it was a general offer, आपने पूरी दुनिया को ऑफर किया था कि जो भी आपके ऑफर को परफॉर्म कर देगा, जो भी आपके ऑफर को परफॉर्म कर देगा उसको आप सौ पाउंड का अवार्ड दोगे। और ये पफ नहीं था, ये मजाक नहीं था, इसका इस बात से पता चल रहा है कि आपने एडवर्टाइजमेंट में ये तक लिखा हुआ है कि मैंने अपने ये सौ पाउंड आपको देने के लिए हजार पाउंड ऑलरेडी बैंक में डिपॉजिट करवा रखे हैं। तो that means आपकी जो सीरियसनेस है, आपकी जो इंटेंशन है टू कॉन्ट्रैक्ट, वो आपके एडवर्टाइजमेंट से ही साफ साफ दिख रही है। फर्स्ट पॉइंट। तो पहला पॉइंट कहा नहीं, इट वॉज एन ऑफर, ये कॉन्ट्रैक्ट का ऑफर था। दूसरा पॉइंट जो है कि आपको एक्सेप्टेंस जो है कम्युनिकेट नहीं करी। कोर्ट ने कहा कि जो परफॉर्मेंस है, यानी कि उसने carlill ने दवाई खाई और उसको फ्लू हो गया, सो बेसिकली ये जो परफॉर्मेंस है ये अपने आप में ही एक्सेप्टेंस है, उसको अलग से एक्सेप्टेंस आपको कम्युनिकेट करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो सेकंड पॉइंट भी कोर्ट ने कह दिया। थर्ड पॉइंट कोर्ट ने कहा कि इसके अंदर वैलिड कंसीडरेशन थी, और इनफैक्ट इसमें दो कंसीडरेशन थी। पहली कंसीडरेशन जो आपको फायदा हुआ है, यानी कि आपकी इस एडवर्टाइजमेंट से जो सेल्स में ग्रोथ हुई है, आपकी दवाई अंधाधुंध बिकी है जो, तो आपको वो फायदा हुआ है। एंड नंबर टू, जो डेट्रीमेंट, जो डेट्रीमेंट लोगों को हुआ है, यानी स्पेशली जो कार, carlill को हुआ है, जो उसको नुकसान हुआ है। सो कंसीडरेशन में दोनों पॉइंट्स हैं, जो आपका सेल्स में फायदा हुआ है और जो carlill को नुकसान हुआ है, ये एक वैलिड, वैलिड कंसीडरेशन है। सो तीनों ही पॉइंट से जो कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि ऑफर भी है, एक्सेप्टेंस भी है, परफॉर्मेंस भी है, कंसीडरेशन भी है, तो it was a binding, it was a binding contract. ये जो है एक बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट है, और क्योंकि ये बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट है तो और carlill ने अपना, अपनी ओब्लिगेशंस को परफॉर्म कर दिया है, तो now you pay hundred pounds to Carlill, आपको पे करना पड़ेगा। So this was Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. ये देखिए जजमेंट्स इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये एटीन, एटीन नाइंटीज़ की जजमेंट है और इ-, इ-, इन्हीं जजमेंट्स की वजह से लॉ जो है वो शेप डाउन हुआ था। उससे पहले इस टाइप के कोई भी कॉन्सेप्ट्स नहीं थे, ये नए नए कॉन्सेप्ट्स जो हैं इवॉल्व हो रहे थे। So it is a, it, it is the first case that, that has to be discussed. ये इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको डिस्कस करना चाहिए।
आई होप आपको केस समझ में आया होगा। So see you tomorrow at the same time with the second case of the Indian Contract Act. Have a nice day.